नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं cuet Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फाइनली हम लोग आज सेशन के पार्ट टू में आ गए हैं, ठीक है। पार्ट वन जो बच्चे नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो जाके पार्ट वन पहले देख लें। हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग CUET 2023 में आने वाले जो important questions GK GS and current affairs, ठीक है, GK GS and current affairs, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ऑलमोस्ट एग्जाम्स के पहले हम लोग आपके डिस्कस करने वाले हैं। ये सेशन जो है डेली रात में नौ बजे और आज से आपको दिन में भी यानी डे में भी ये सेशन मिलेगा। अभी टाइम बता दिया जाएगा। मीन्स कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो, जिससे कि ये सेशन आपको जितनी ज़्यादा से ज़्यादा मिले, आप हर एक वीडियोज़ को देख के अपना प्रिपरेशन क्या कर सको, बेहतर कर सको। इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है पहले से ही, रोज़ है आना नो घबराना, ठीक है, रोज़ है आना नो घबराना। अब हम लोग चलते हैं आगे सेशन में। तो ये सब क्वेश्चंस तो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, वो पार्ट वन में ही डिस्कस कर लिए। तो हम लोग सीधे पहले सिक्सटीन से शुरू करते हैं। आज का जो पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, बिल्कुल भी हिंदी वाले बच्चे घबराएंगे नहीं, ठीक है, क्योंकि जितने भी क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको हिंदी इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में डिस्कस करूंगा। सो प्लीज़ आप लोग सेशन में बने रहना, ये नहीं कि इंग्लिश देख के आप निकल लो, बिल्कुल नहीं हिलना है, बहुत ही अच्छे से एक एक पॉइंट्स को मैं समझाऊंगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, in which national park Modi ji release eight cheetah which brought from Namibia. ठीक है, ध्यान देना, ये एक कंट्री है साउथ अफ्रीका का, ठीक है, साउथ अफ्रीका का, जहाँ से अभी आठ चीता हमारे देश में लाए गए हैं। ठीक है, अगर मैं आपसे बोलूं कि ये जो साउथ अफ्रीका का कंट्री है जिसको हम लोग नाम्बिया कहते हैं, इसका कैपिटल क्या है, ठीक है, मैं एक एक पॉइंट तब से डिस्कस कर रहा हूँ। कैपिटल आपसे पूछा जा रहा है, तो कैपिटल क्या हो जाएगा, विंड हॉक। ठीक है, बेसिकली देखो वो सभी कैपिटल आपसे पूछे जा सकते हैं जिसके प्रधानमंत्री अपने देश में विजिट किए हों दो हज़ार तेईस के दरमियान, ठीक है, किसी किसी समिट में, किसी प्रोग्राम में, किसी फंक्शंस में। तो आप यूँ समझ लो कि वो जो प्रधानमंत्री या प्रेसिडेंट होंगे वो और उसके कैपिटल, ये सभी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, इसमें जो क्वेश्चन का आंसर है बच्चे दे रहे हैं, ठीक है, इसका हिंदी मीनिंग ये है कि मोदी जी ने जो आठ चीता लाया है खरीद के, कहाँ से, नामीबिया से, वो बेसिकली किस नेशनल पार्क में डाला गया? इन चार ऑप्शन में से जो नेशनल पार्क है उसका स्टेट बताना है, असम में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में और उत्तराखंड में। तो आंसर यहाँ पे बहुत सारे बच्चे क्लिक कर रहे होंगे, मुझे उम्मीद है कि आप लोग सही आंसर करोगे। मैं मैं चाहता हूँ आप सभी लोग आंसर करो, ठीक है। मध्य प्रदेश में, अब आप मुझे कमेंट करके बताओगे कौन सा वो आ, पार्क है, ठीक है। मुझे पार्क का नाम कमेंट में चाहिए, जो भी नेशनल पार्क है उसका नाम आपको कमेंट में करना है। इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट्स मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है, वो भी आप लोग देख लो, क्योंकि मुझे लगता है कि आपके एग्जाम में ये एक अच्छा क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि मोदी जी ने इसको काफ़ी एडवर्टाइज किया था, ठीक है। हमारे यहाँ टोटल पचास चीता आना है, ठीक है, कैट कैट की प्रजाति होती है, बिल्लियों की प्रजाति होती है, ठीक है। टोटल कितना आना है? टोटल यहाँ पे पचास चीता अभी आना है पाँच सालों में। कितने सालों में? पाँच सालों में, पाँच वर्षों में, जिसमें से अभी हमारे पास आठ आया है। धीरे धीरे करके ये लोग लाते रहेंगे। ऐसा नहीं है कि जब भी चीता आएगा तो मोदी जी जाएंगे, मोदी जी स्टार्ट कर दिए हैं, हो सकता है कुछ चीता आ जाए पता भी ना चले, हो सकता है जब भी आए तो पता चले, दोनों चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। और ये जो चीता है वो हमारे देश में 1952 में विलुप्त हो गया था, उन्नीस सौ बावन में विलुप्त हो गया था। क्यों विलुप्त हुआ था? क्योंकि इनके रहने के लिए जो लैंड एरिया है वो हमारे यहाँ कम होने लगा था। बेसिकली ये लोग ये लोग हिरन खाते हैं, तो हमारे यहाँ काला हिरन जो है वो भी ख़त्म हो रहा है, ठीक है। तो काला हिरन ख़त्म हो गया, लैंड ख़त्म हो गया, और हमारे यहाँ इन्वायरमेंट जो चेंज हो रहा है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है रीज़न वो है शिकार, इनका शिकार खूब हुआ है। यही रीज़न है कि हमारे यहाँ ये ख़त्म हो गए थे। तो बेसिकली ऐसे क्लाइमेट में इनको लाया जाना है जहाँ पे सर्वाइव कर सकते हैं, तो इंडिया में सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है। बेसिकली जो प्रजाति हमारे यहाँ आ रही है, ये पचास जो आने हैं ये इंडिया में क्या कर सकते हैं, सर्वाइव कर सकते हैं। इसीलिए पचास धीरे धीरे करके हमारे यहाँ पाँच सालों में आएंगे, ठीक है। ओके, उम्मीद करता हूँ आपको बात समझ में आ गया होगा। ये किस मंत्रालय के अंतर्गत डिसीजन लिया गया है, तो ध्यान देना, भारत सरकार के केंद्रीय पर्यावरण एवं वन जलवायु परिवर्तन मन, जो मंत्रालय है उसके अंतर्गत आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब जल्दी से बताओ स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है इसका आंसर किसको किसको पता है। क्वेश्चन मैं रीड कर रहा हूँ। Bailadila range of Chhattisgarh is famous for its, it means कि ये बैलाडीला जो क्षेत्र है छत्तीसगढ़ का वो किसके लिए फेमस है। यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है कोल प्रोडक्शन, सेकेंड ऑप्शन है iron ore production, third manganese production and last fourth option है कॉपर प्रोडक्शन, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जल्दी से आंसर करना है, होपफुली इसका आंसर आने लगा होगा। तो ये है आपका बेसिकली किसके लिए, आयरन, किसके लिए, लौह अयस्क। इसको हिंदी वाले जो बच्चे हैं वो नोट कर लें, ठीक है, लौह अयस्क। अयस्क तो जानते ही होगे आप लोग, उम्मीद है, ठीक है, मैं बता भी देता हूँ। एक्चुअली हमारे यहाँ जो भी एलिमेंट्स होते हैं, इट मीन्स कि चाहे आयरन हो गया, ठीक है, कोई भी हो गया, चाहे एल्युमिनियम हो गया, जितने भी एलिमेंट्स होते हैं, ऐसा नहीं है कि वो नेचर में क्या होते हैं, प्योर फॉर्म में होते हैं, ठीक है, नेचर में प्योर फॉर्म में नहीं होते हैं। बेसिकली ये किसी न किसी दूसरे प्रोडक्ट एलिमेंट से मिलके प्रोडक्ट बनाते हैं। केमिस्ट्री में आप लोग पढ़े होंगे कि हमेशा कोई भी जो एलिमेंट होता है, चाहे एफ हो, चाहे कोई भी हो, एल्युमिनियम हो, इवन हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, ये सब देखो हमेशा अपने स्टेबल फॉर्म में रहते हैं। जैसे कि हमारे यहाँ अगर वाटर भी है तो एच टू ओ, क्योंकि एच टू ओ इसलिए बनता है क्योंकि एच टू ओ क्या है, स्टेबल है। अगर इसको गर्म करोगे तो टूट भी सकता है, ऑक्सीजन बाहर आने लगता है, क्योंकि हम लोगों ने इसको ब्रेक कर दिया। ब्रेक करने के लिए हमने इसको टेम्परेचर दे दिया। कहने का सेंस ये है कि जो भी हमारे यहाँ एलिमेंट्स होते हैं वो प्योर फॉर्म में एलिमेंट्स नहीं होते हैं, क्योंकि प्योर फॉर्म में रहेंगे तो किसी न किसी दूसरे रिएक्टेंट से मिलके प्रोडक्ट बना लेगा वो। तो जनरली जो आयरन ओर है वो इस छत्तीसगढ़ के बैलाडीला रेंज में पाया जाता है, ठीक है। अगर आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जाए कि बैलाडीला लौह अयस्क जो है निर्यात कहाँ किया जाता है, मतलब यहाँ से कहाँ निर्यात किया जाता है, ये आप आंसर करोगे मुझे कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन नंबर 18 पे हम लोग आ गए हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है, bauxite is used as raw material in, यानी जो बॉक्साइट, ये भी देखो और है, ठीक है, ओ आर ई मतलब अयस्क है, ये ये भी एक प्रकार का अयस्क है। ध्यान देना, ज्योग्राफी के सब क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जनरली आपसे ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिस क्वेश्चन से आप भागने लगते हो, ठीक है, ओके। अब जल्दी से मुझे आंसर बताओ कि जो बॉक्साइट है उस और उसका जो रॉ है, मतलब बॉक्साइट का जो रॉ फॉर्म है, ठीक है, बॉक्साइट का जो शॉर्ट फॉर्म, जो फार्मूला होता है एल टू ओ थ्री होता है। देखो यहाँ पे बॉक्साइट का फार्मूला क्या है, एल टू ओ थ्री, जबकि ये जो ओर है किसका है, ये ये है आपका किस एलिमेंट का ओर है, ये एल्युमिनियम का है, समझ रहे हो। तो ऐसा नहीं है कि एल्युमिनियम अपने फ्री स्टेट में नेचर में एग्जिस्ट करता है, नेचर में फ्री स्टेट में एल्युमिनियम नहीं है, वो किस फॉर्म में है, एल टू ओ थ्री के फॉर्म में है। एल्युमिनियम का ये जो ओर है जिसको बॉक्साइट बोलते हैं, उसके लिए यहाँ पे मैं तो आंसर ही दे दिया बेसिकली। मैं फिर से एक बार उन बच्चों के लिए क्वेश्चन पढ़ देता हूँ जिनको बहुत ही आसान भाषा में इसको समझना है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था कि बॉक्साइट जो है वो रॉ एज अ मटेरियल किस इंडस्ट्री में यूज किया जाता है। पहला है सीमेंट इंडस्ट्री, दूसरा iron and steel industry, third है aluminium industry and last fourth है फर्टिलाइजर इंडस्ट्री, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा एल्युमिनियम इंडस्ट्री। होपफुली आपको ये बात समझ में आया होगा, ठीक है। अब आपको मैं यहाँ पे कुछ फैक्ट समझा देता हूँ, फैक्ट समझा देता हूँ, जैसे कि एक मिनट एक मिनट, आपको बताना है कि एल्युमिनियम जो है वो पूरे विश्व में इंडिया किस नंबर पे है, एल्युमिनियम प्रोडक्शन में पूरे विश्व में इंडिया किस नंबर पे आता है, अपना इंडिया जो है वो किस नंबर पे आता है एल्युमिनियम के लिए, ठीक है। ये हो जाएगा फिफ्थ नंबर, पाँचवें नंबर पे आता है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप लोग को पहले पता होगा। अगर मैं आपसे पूछूँ कि इंडिया में एल्युमिनियम का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा किस स्टेट में होता है, तो आप ये कमेंट करके बताओगे, आपको स्टेट बताना है, ठीक है। भारत में वो कौन सा स्टेट है जहाँ पे हाईएस्ट प्रोडक्शन होता है किसका, इस बॉक्साइट ओर का, इट मीन्स कि एल्युमिनियम का, एल्युमिनियम का, ओके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चला जाए, होपफुली आपको समझ में आ रहा होगा। Question number 19, the Reserve Bank of India was nationalised in, यानी कि आरबीआई, जिसको हम लोग बोलते हैं आरबीआई शॉर्ट में, आपको बताना है कि ये आरबीआई जो है नेशनलाइज्ड कब हुआ। ध्यान देना यहाँ पे स्टेबलाइज्ड नहीं पूछा जा रहा है, क्योंकि स्थापना और उसका नेशनलाइजेशन यानी राष्ट्रीयकरण जो है वो दोनों अलग-अलग आंसर है, ठीक है। स्थापना मैंने नहीं पूछा है, मैं आपसे पूछा हूँ नेशनलाइज। यहाँ पे ऑप्शंस है 1949, 1950, 1938, 1935, ठीक है। देखो इन चारों ऑप्शंस में हमारे पास जो है नेशनलाइज्ड का भी आंसर है और स्टेबलाइज्ड का भी आंसर है। अब आप जल्दी से आंसर करो, बाकी मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ, शुरू करें। देखो यहाँ पे अगर हम स्थापना की पहले बात कर लें तो ये हमारे यहाँ थर्टी फाइव कहाँ पे इसमें दिख रहा है, ये लास्ट ऑप्शन 1935 यानी 1935 में इसकी स्थापना की गई थी। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए ना कि आरबीआई के स्टेबलाइजेशन में यानी जब इसकी स्थापना हो रही है उसमें एक अहम भूमिका किस भारतीय नागरिक का रहा है, तो ध्यान देना बी आर अंबेडकर, ठीक है। अंबेडकर जी जो हैं, ठीक है, जिन्होंने जो प्रारूप समिति के ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष रहे हैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के, उनका एक बहुत बड़ा रोल रहा है, ठीक है। ऑप्शन में अगर कभी इस तरीके से आ जाए कि आरबीआई जो है वो जब उसका स्टेबलाइजेशन हो रहा था, जब उसकी स्थापना हो रहा था, तो उसमें भारत के किस नागरिक या किस महान विद्वान का, क्योंकि ये क्या थे, एक इकोनॉमिस्ट भी थे, इनको बहुत अच्छा अर्थशास्त्र का ज्ञान भी था, तो बेसिकली इनका इसमें एक बहुत बड़ा रोल रहा है। अब हमारा जो मेन क्वेश्चन का आंसर है उस पर हम लोग आते हैं कि नेशनलाइज कब हुआ था, तो इसका हम लोग जल्दी से देखते हैं। ऑप्शन यहाँ पे पहला ही हो जाएगा और बहुत सारे लोग के कमेंट्स मुझे लग रहा है कि दिख भी गए थे। नाइनटीन एक जनवरी 1949 को इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था, ठीक है। कब किया गया था, तो फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, 1949 में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था। उम्मीद है कि आप लोग की बात समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले हम लोग, ठीक है, okay. The civil disobedience movement was started in India in which year, ठीक है। मतलब क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है, एक मिनट, इसका जो ये है, साइज बड़ा ठीक है, कोई बात नहीं, आप समझ जा रहे होगे ना, मुझे लग रहा पीपीटी थोड़ा सा ना वो इधर उधर हो गया। देखो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट। एक मिनट, इसकी बैटरी कम हो गई ना, चल नहीं रहा। हाँ ठीक है, यानी कि जिसको बोलते हैं हम लोग हिंदी में सविनय अवज्ञा आंदोलन। सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसका जो हिंदी मीनिंग है ना वो आप लोग को जरूर पता होना चाहिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है थोड़ा सा ना पेन मेरा वो चल रहा है, स्लो चल रहा है, तो प्लीज़ आप लोग बने रहना, ठीक है। ठीक है, सी सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है ये बेसिकली आपको जानना है। सविनय मतलब बहुत ही बिना झगड़े के, सविनय विनय के साथ, ठीक है, हम लोग अवहेलना कर देंगे, इसको अस्वीकार कर देंगे, समझ रहे हो। अब इसका तो पहले हम लोग ऑप्शन वाइज पहले आप मुझे कमेंट करो, फिर इसके डिटेल में हम लोग चलते हैं। ऑप्शन नंबर है पहला 1916, 1930, 1942, 1920, ठीक है। अब मुझे जल्दी से आंसर चाहिए पहले। ओके, यहाँ पे आंसर आ गया 19, ऑप्शन नंबर 2, ठीक है, 1930 यानी 1930 को, ठीक है, ये हमारे यहाँ स्टार्ट किया गया था। किसने शुरू किया था? तो हमारे गांधी जी ने किया था, ये बात ध्यान रखना। गांधी जी का ये बहुत ही अहम, एक तरह से उनका बहुत ही इंपॉर्टेंट मोमेंट है ये। आप लोग अच्छा ये सुने हो, डांडी मार्च का नाम सुने हो आप लोग? ठीक है, ये वाला सुने हो, डांडी मार्च का नाम सुने हो आप लोग? ये डांडी मार्च इसी का तो रिजल्टेंट है। पहला जो स्टेप लिया गया था वो डांडी मार्च, इस मोमेंट के अंतर्गत पहला जो उन्होंने स्टेप लिया था वो डांडी मार्च लिया था। It means कि डांडी एक प्लेस का नाम है, ठीक है। और ये लोग डांडी वाले प्लेस पे जाके नमक कानून तोड़ेंगे, ये सब एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, नमक, नमक कानून, ठीक है। सॉल्ट का जो नियम था, it means कि जो नमक है ना वो जनरली ब्रिटिश के अंडर में आता था, ठीक है। और सोचो कि हमें नमक खाने के लिए भी कर देना पड़ता था, अपने देश का ही पैदा किया गया जो नमक था उसके लिए हमें टैक्स देना पड़ता था। तो बेसिकली सबसे पहले इन्होंने क्या किया, नमक कानून तोड़ा। It means कि वहां पे गए, और कब गए तो 12 मार्च, ठीक है, 12 मार्च 1930, यही 1930 है, ध्यान देना। इस मोमेंट का पहला स्टेप है 12 मार्च उन्नीस सौ तीस को ये लोग निकल जाते हैं। और ये उन्नीस सौ, छह अप्रैल को, यहाँ से जोड़ लो 6 अप्रैल को, अभी अप्रैल जस्ट खत्म हुआ है, जोड़ लो कितने दिन में पहुंचे, तो 12 मार्च को निकले, 6 अप्रैल को पहुंच के, कहाँ पे पहुंच के, उस प्लेस पे, साबरमती आश्रम से लोग निकले थे और डांडी नामक प्लेस पे पहुंच के इन्होंने नमक कानून तोड़ा, ठीक है। इसमें कभी कोई पूछा जाता है कि महात्मा गांधी ने इस यात्रा को कितने लोगों से शुरू किया था, तो 78 लोगों से शुरू किया था, 78 लोगों के साथ इन्होंने शुरू किया था और फाइनली जाके उन्होंने साल्ट सत्याग्रह यहाँ पे किया, ठीक है। अब ये इसके अंतर्गत और भी क्या-क्या चीज़ें हुई थी मैं आपको बता दूं। जैसे कि इन्होंने क्या किया, जो लोग भी गवर्नमेंट में जॉब कर रहे थे, यानी कि ब्रिटिश एम्पायर में जॉब कर रहे थे क्योंकि अंग्रेजों का शासन था, तो वो अब ड्यूटी नहीं जाएंगे, ठीक है। जो विदेशी कपड़े हैं, कपड़े, वो अब ये कपड़े नहीं पहनेंगे, खादी कपड़े पहनेंगे। इस तरीके से मतलब कि ये लोग सभी ने बिना झगड़े के हम आपका बहिष्कार कर देंगे, अपनी आज़ादी लेने के लिए हम बहिष्कार कर देंगे, ठीक है। ये चीज़ें इसमें रही हैं, ठीक है, ओके। आते हैं हम लोग 21 पे। Who is the following regarded man as a social animal? वाह, ये, ये तो मेरा समझ लो फेवरेट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन मेरा फेवरेट है, ठीक है। इंपॉर्टेंट नहीं है, ध्यान देना, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट आप ऑफ कोर्स इंपॉर्टेंट है, बट मेरा फेवरेट ज़्यादा है ये। रीज़न ये है चूँकि, अ, ये मेरे से थोड़ा जुड़ा हुआ है, चूँकि मैं फिलॉसफी से पढ़ा हुआ हूँ, ठीक है, ध्यान देना, मैं फिलॉसफी से क्या किया है, मैंने बीए किया हुआ है, तो इसीलिए मुझे ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। बेसिकली इसका जो हिंदी मीनिंग है वो आपको पता होना चाहिए कि मतलब एक इंसान जो है वो क्या है, सामाजिक प्राणी है या सामाजिक जानवर है, आप यूँ कह सकते हो। इसके अंदर एक बहुत बड़ी फिलॉसफी है, वो मैं एक्सप्लेन, अ, करूँगा तो आप अभी समझ नहीं पाओगे, क्योंकि आप लोग जस्ट बारहवीं के बाद आ रहे हो ना, तो आपको इसका आंसर पता होना चाहिए। इस क्वेश्चन को लिखने का देखो मेरा मतलब ये है ना कि आपको थोड़ा सा फिलॉसफी का नॉलेज होना चाहिए, जैसे कि फिलॉसफी मतलब कि भारतीय दर्शन के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है, भारतीय दर्शन के बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसे हमारे यहाँ टोटल कितने दर्शन हैं, उन दर्शन के फाउंडर कौन है बेसिकली, ठीक है, उन दर्शन में जो महत्वपूर्ण किताबें लिखी गई हैं, जो बुक्स लिखी गई हैं, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और उन दर्शनों में जो कुछ इंपॉर्टेंट पर्सन आते हैं, यानी विद्वान जो आते हैं, विद्वान, उन विद्वान के बारे में आपको थोड़ा पता होना चाहिए, इसलिए क्वेश्चन को लिखा हूं। वैसे इसका आंसर क्या हो जाएगा, आ, एरिस्टोटल यानी अरस्तु। हिंदी वाले बच्चों को मैं यही बता दे रहा हूं, यहाँ पे अरस्तु का नाम आप लोग बहुत सुने होंगे ना, आप मुझे बताना थोड़ा अरस्तु के बारे में। अरस्तु जो हैं, ये आपने इनका नाम सुना है, प्लेटो का, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ प्लेटो। तो बेसिकली प्लेटो के शिष्य हैं, और अरस्तु का भी एक शिष्य हुआ करता था जो कि बहुत फेमस हुआ, आप लोग को शायद पता होगा, बताना तो, मतलब कि ये एक बहुत ही फेमस पर्सन के गुरु रहे हैं, पता है किसका, सिकंदर, सिकंदर द ग्रेट का, यानी कि जो पूरे विश्व पे विजय करने वाला था, भारत में हार गया। तो ये इस तरीके से सीरीज बनेगा बेसिकली, ठीक है। अब आपको बताना है कि प्लेटो का गुरु कौन था, देखते हैं कौन कौन बताता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 22, who will give the certificate of money bill to a bill. एक ये पॉलिटी का क्वेश्चन है, ठीक है, ये पॉलिटी का क्वेश्चन है। कहा जा रहा है कि जो मनी बिल है, मनी बिल है, उसको प्रमाणित कौन करता है, यानी कौन कहता है कि मनी बिल ये है, ये जो विधेयक है ये एक मनी बिल है, कौन कहता है ये। पहला ऑप्शन है the speaker of Lok Sabha, second vice president of India, prime minister of India and last one finance minister of India. ध्यान देना इसका आंसर हो जाएगा स्पीकर ऑफ लोकसभा। क्या हो जाएगा आंसर, लोकसभा Speaker of Lok Sabha, basically speaker of Lok Sabha याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आपसे मैं पूछ रहा हूं कि किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है, कौन, मनी बिल, हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यानी भारतीय संविधान के, ठीक है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में, किस अनुच्छेद में ये आता है, आपको बताना है कि किस अनुच्छेद में आता है, कौन, मनी बिल, ठीक है, कमेंट करके बताओ मुझे। 23 क्वेश्चन है, in which of the following year Indian National Congress demanded complete independence, यानी कि कौन से साल में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने डिमांड करा कंप्लीट पूर्ण स्वराज के बारे में। आप लोगों ने सुना होगा, पूर्ण स्वराज का नाम सुना है अक्सर, पूर्ण स्वराज अक्सर आता है क्वेश्चन, बहुत ही ज्यादा फेमस क्वेश्चन है पूर्ण स्वराज, ठीक है। पूछा जा रहा है कि किस साल में इंडियन नेशनल कांग्रेस में प्रपोज किया यानी डिमांड करा पूर्ण स्वराज का। ऑप्शन है 1929, 1952, 1935 एंड 1920, 35 एंड 25, ठीक है। अब आप आंसर करते रहो, इससे रिलेटेड मैं फैक्ट्स आपको लिखवा देता हूं, ठीक है। देखो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो 18 कब हुआ था, 1885 में इसकी स्थापना हुई, कहां पे, महाराष्ट्र में, ठीक है, महाराष्ट्र में। ध्यान देना, खैर अभी मैं इंडियन नेशनल कांग्रेस टॉपिक नहीं पढ़ा रहा हूँ, नहीं तो मैं बहुत कुछ बताता। बेसिकली ये हर साल अपना एक कॉन्फ्रेंस करते थे, सम्मेलन हर साल लगभग करते थे, और वहां पे एक प्रेसिडेंट चूज किया जाता था, ठीक है, एक प्रेसिडेंट चूज किया जाता। यहाँ पे क्वेश्चन और पूछा जाता है कि ये जो कंप्लीट इंडिपेंडेंस की मांग की गई है वो किस साल, किस स्थान और वहां का उस समय प्रेसिडेंट कौन चूज किया गया, यानी अध्यक्ष कौन चूज किया गया, ये पूरे क्वेश्चन है आपके, ठीक है। मैं एक बार इरेज कर लेता हूं जिससे कि आप लोग को यहाँ पे लिख के समझा सकूं। हाँ, आप कमेंट करते रहो। देखो इंडियन नेशनल कांग्रेस भाई आज़ादी की लड़ाई में बहुत बड़ा योगदान रहा है, तो वो तो क्वेश्चन बेसिकली बनेगा ही बनेगा, अब उसमें आपको कोई दो राय नहीं है, जब तक ये हमारा भारत है तब तक ही क्वेश्चन रहेगा, हटेगा नहीं, ठीक है। तो अब यहाँ पे आंसर बहुत सारे लोग का आ चुका है, आंसर पहला ही हो जाएगा, कब हो जाएगा, 1929, ठीक है। और किस स्थान पे हुआ ये, तो ये था लाहौर अधिवेशन, ठीक है, लाहौर अधिवेशन वर्तमान पाकिस्तान में पड़ेगा, ठीक है, अधिवेशन, ठीक है, लाहौर अधिवेशन। और यहाँ पे जो अध्यक्ष चुना गया वो किसको चुना गया, तो आप लोग जानते होंगे जे एल नेहरू, यानी जवाहरलाल नेहरू, हमारे प्यारे चाचा जी, first prime minister of India, ठीक है। तो जवाहरलाल नेहरू को यहाँ पे अध्यक्ष बनाया गया। लेकिन यहाँ पे दो तीन बातें बहुत ध्यान देने वाली है, ठीक है।
आपसे जब भी पूछा जाएगा कि स्वतंत्रता की घोषणा का प्रारूप किसने दिया था, तो महात्मा गांधी ने दिया था। प्रारूप अगर देने की बात की जाएगी तो महात्मा गांधी ने। लेकिन इस कंप्लीट इंडिपेंडेंस वर्ड को पहली बार क्वाइंड कौन किया था, यानी पहली बार इस वर्ड को लिया कौन था, तो इसका नाम हो जाएगा हसरत। नोट कर रहा हूं मैं, ध्यान से नोट करो, हसरत मोहानी, ठीक है। हसरत मोहानी फर्स्ट टाइम इस वर्ड को क्वाइंड किए थे और इसका जो प्रारूप तैयार किया था महात्मा गांधी ने। अब जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया था, जवाहरलाल नेहरू ने संकल्प लिया था, ठीक है, संकल्प यानी सबको इन्होंने पूर्ण स्वराज का संकल्प दिलाया या लिया था। पूर्ण स्वराज का जो संकल्प है, ठीक है, पूर्ण स्वराज का जो संकल्प अगर वर्ड आता है तो आंसर हो जाएगा क्या, आंसर हो जाएगा आपका जेएल नेहरू, ठीक है। चलो आगे हम लोग 24 क्वेश्चन पे। The writer of the book Discovery of India is, Discovery of India को हम लोग हिंदी में बोलते हैं भारत की खोज, ठीक है, भारत की खोज। और भारत, एक इसका सीरियल भी आता था उसमें डीडी नेशनल पे, भारत की खोज और भारत कुछ करके था, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है। बेसिकली ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जनरली इस किताबों को हम लोगों ने एनसीईआरटी में पढ़ा होगा क्योंकि हमारे सिलेबस में हुआ करता था, ठीक है, ये हमारे सिलेबस में भी हुआ करता था। बहुत सारे लोग इसको पढ़े भी होंगे इस किताब को, तो आंसर तो सबको पता ही होगा, Thomas no, Mahatma no, John no और लास्ट वन जवाहरलाल नेहरू। लेकिन यहाँ पे एक दो क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहूँगा बेसिकली कि भारत की खोज जो है वो कब लिखी गई थी, ठीक है, तो ये 1944 में लिखी गई थी और इसको लिखने वाले जवाहरलाल नेहरू, और इन्होंने लिखा कहाँ से था, तो इन्होंने जेल से लिखा था, ठीक है, ध्यान देना है, स्वतंत्रता लड़ाई में इनको जेल में डाला गया था, अहमदनगर के जेल से, ठीक है, अहमदनगर के जेल से, ठीक है, अहमदनगर के जेल से इन्होंने इस पुस्तक को लिखा था। और बेसिकली ये पुस्तक जो है वो पब्लिश कब हुई थी, ध्यान देना, आ, ये हुई थी लगभग मुझे लग रहा है 1946 में, 1946 में जाके फाइनली ऑक्सफोर्ड पब्लिकेशन समथिंग करके था, वहाँ से ये पब्लिश की गई थी फिर ये, ठीक है, हार्ड कॉपी में। और इस पर एक सीरियल भी था, मुझे बता ध्यान नहीं है, एक बार सर्च करके देख लेना, नॉलेज के लिए पता होना चाहिए। भारत की खोज है, ऐसा ही कुछ उसका नाम था। उसमें अरे वो जो एक बहुत फेमस कैरेक्टर डेथ कर गए, क्या नाम था, ओम पुरी, ओम पुरी उसमें काम करते थे। मैंने देखा एक्चुअली वो उसमें बहुत अच्छा सीरियल रहा है वो, इंडिया के बारे में जान सकते हो। जनरली इन्होंने इस बुक के बारे में पता है क्या क्या बातें की, जैसे कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में बात किया है, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में, और उस समय के जो समस्याएं रही हैं, फ्यूचर में जो समस्याएं रही हैं, इन सब पे उन्होंने बातें की है। यूपीएससी के लिए भी प्रीफर किया जाता है एक बार पढ़ने के लिए। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन जो आज का है वो है फाउंडर ऑफ आर्य समाज। देखो इस क्वेश्चन को रखने का जो मेरा मतलब है वो ये है कि जितने भी इस टाइप के जो सामाजिक क्वेश्चन आते हैं, ब्रह्मो समाज, आर्य समाज, ठीक है, बुधवा बुधवा पुनर्विवाह अधिनियम, बाल विवाह, को रोकने के लिए जो आया, ये तमाम लोग और इनके जो बनाए गए नियम कानून थे वो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। मतलब धार मतलब जो आपका धार्मिक सुधार आंदोलन है वो बेसिकली आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे ऑप्शन है Swami Vivekananda, Swami Dayanand Saraswati, Raja Ram Mohan Roy and last one Pandit Madan Mohan Malviya ji. Pandit Madan Mohan Malviya ji जो हैं यही आपके BHU के फाउंडर हैं, ठीक है। ये जब तक मैं यूट्यूब पे काम करूंगा तब तक मैं आपको बताता रहूंगा। 1916 में BHU की स्थापना हमारे बहुत ही प्यारे और बहुत ही विद्वान भारत रत्न पंडित मदन मोहन मालवीय जी, जिसके नाम में सॉरी जिनके नाम में पांच एम आता है, महामना पंडित मदन मोहन मालवीय इनका पूरा नाम है, ठीक है। तो ये तो आंसर नहीं है, ध्यान देना। फाउंडर ऑफ आर्य समाज जब भी आपसे पूछा जाए तो आप इतना दिमाग में बैठा लेना कि इसका आंसर हो जाएगा स्वामी है क्या इसमें दयानंद सरस्वती, ठीक है, स्वामी दयानंद सरस्वती। लेकिन जब भी राजा राम मोहन राय लिख के आता है तो दिमाग में एक कंफ्यूजन आ जाता है कि अरे यार ये फिर किसका आंसर हो जाएगा, तो ब्रह्मो समाज का आंसर हो जाएगा राजा राम मोहन राय। जनरली ये लोग आप देखोगे बंगाल साइड से ही आते हैं, इन लोगों का एजुकेशन स्टार्टिंग से अच्छा रहा, इसीलिए ये लोग ऐसे अधिनियम पे बात कर पाए, मतलब सामाजिक ऐसे कुरीतियों पे बात कर पाए, चूँकि इन लोग ने पढ़ाई लिखाई करी। देखो किसी भी समाज में किसी भी चीज़ को जो ख़राब है, जो अनबैलेंस है, ठीक है, सोसाइटी में जो भी कमियां हैं बेसिकली उसको अगर ख़त्म किया जा सकता है तो उसका बस एक ही मात्र साधन है, वो है शिक्षा। इससे बड़ा हथियार कोई नहीं है। जितना पढ़ाई करोगे उतने विचार आएंगे और जितने विचार आएंगे उसमें सकारात्मकता बढ़ती जाएगी और आप देखोगे अच्छा समाज अपने आप बनने लगेगा। तो आर्य समाज का जो संस्थापक, जो फाउंडर है, वो है स्वामी दयानंद सरस्वती। ब्रह्मो समाज यानी ब्रह्म समाज के राजा राम मोहन राय। स्वामी विवेकानंद के बारे में आप कमेंट बेसिकली मुझे बताना कि हमारे यहाँ स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन को किस रूप में मनाया जाता है, ठीक है, किस दिवस के, किस डे के रूप में मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद का, क्योंकि एक आइडियल पर्सन है यूथ के। हमारे यहाँ देखो दो लोग को बहुत ही ज़्यादा आइडियल माना जाता है, एक स्वामी विवेकानंद को माना जाता है और दूसरा एपीजे अब्दुल कलाम को माना जाता है। I think आप में से बहुत सारे लोगों के आइडियल ही होंगे भी, होने भी चाहिए, ठीक है। तो अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन चलें। अच्छा इसमें सन वन भी जानना है क्या? अ, अ, जानना चाहो तो मैं बता सकता हूँ, वैसे आप लोग खुद ही कमेंट करना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। Julius Caesar has been written by, ठीक है, ये एक बुक का नाम है, ठीक है। जो बच्चे हिंदी वाले में बता दूं कि ये एक इंग्लिश की किताब है, ठीक है, बेसिकली एक ड्रामा है, ये एक इंग्लिश ड्रामा है, ठीक है, और इसके ऑथर का नाम पूछा जा रहा है, यानी इस किताब को किसने लिखा, तो आंसर हो जाएगा ये विलियम शेक्सपियर, ठीक है। विलियम शेक्सपियर जो है वो बहुत ही फेमस रहे हैं। इनकी बहुत सारी इवन हॉलीवुड में, हमारे बॉलीवुड में जो हीरो हीरोइन का कॉन्सेप्ट है, देखो वैसे तो ये फॉरेनर राइटर है, लेकिन हमारे बॉलीवुड ने इनको बहुत अच्छे से कॉपी किया। जैसे ये वाला कॉन्सेप्ट आपने सोचा है ना, हमेशा मूवी में देखोगे एक हीरो रहता है, मतलब एक एक्टर रहता है, एक इधर हीरो रहता है और एक इधर हीरोइन रहती है, ठीक है। ये हीरो हीरोइन के बीच में जो चक्कर चलता है, ये जो प्यार मोहब्बत की बातें हैं, ये बेसिकली पता है इसका कॉन्सेप्ट कहाँ से आया? इसका कॉन्सेप्ट इन्हीं के नॉवेल, इन्हीं के ड्रामा, इन्हीं के राइटिंग, इन्हीं की स्टोरी से आई है। विलियम शेक्सपियर ने जो राइटिंग, क्योंकि ये जनरली ऐसे ही ड्रामा लिखा करते थे जिसमें प्यार मोहब्बत रहे। आ, एक ल-, आ, देखोगे आप, आ, उनका नाम सुने होगे, आ, नहीं आप मुझे खुद ही कमेंट करके बताओ, आप तो खुद आशिक मिजाज लोग बहुत सारे होंगे ना यहाँ पे। तो ये जो एक बु-, आ, ये देखो, ये मुझे लिखने का जो सेंस था, इस क्वेश्चन को देने का जो मेन मतलब था वो ये था कि आपको बहुत, जैसे मिडनाइट चिल्ड्रेन है, ठीक है, या चेतन भगत हैं, तो चेत-, चेतन भगत की जो बहुत सारी फेमस किताबें हैं, फेमस किताबें जो हैं, या हमारे देश में जो आजकल पॉलिटिशियन भी किताबें ला रहे हैं बहुत सारे, जो बहुत पढ़े लिखे अच्छे पॉलिटिशियन हैं, किसी भी पार्टी से आते हो, वो बहुत अच्छी अच्छी किताबें ला रहे हैं, या कोई स्पोर्ट्स पर्सन किताबें ला रहा है, या किसी स्पोर्ट्स पर्सन के ऊपर किताब लिखी जा रही है, कोई ऑटोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी है, तो ये सभी इंपॉर्टेंट हो जाता है 2023 के पॉइंट ऑफ व्यू से। आपको बस गूगल करना है इंपॉर्टेंट बुक्स पब्लिश्ड इन 2023 और आपको पता चल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग, और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये, the Indian rupee has got its symbol as, the symbol has been designed by, ठीक है। आपको पता है कि हमारे यहाँ क्या चलता है, हमारे यहाँ रुपया चलता है और इसका सिंबल कुछ इस तरीके से बनता है, ध्यान देना डबल लाइन रहता है, ठीक है, कुछ इस तरीके से बनता है ये, ठीक है। आपको बता दूं कि सिंबल जब आया था तो उस समय मैं शायद क्लास फिफ्थ या सिक्स में था, मुझे ठीक से याद नहीं है, लेकिन ऐसा ही कुछ मेरा क्लास था उस समय, अ, मैं हॉस्टल में रहता था। और इसको बनाने के लिए गवर्नमेंट ने ओपन कंपटीशन दिया था, ओपन कंपटीशन यानी कि आप भारत सरकार के रुपये का जो सिंबल है वो बना सकते हो। सोचो उस समय, अ, बेसिकली इन्होंने क्या किया था ना, ये वाली जो लाइन है ना, इसको बस यहाँ से उठा के, यहाँ से उठा के यहाँ लगा दिया था, और ये ऑप्शन में दिया हुआ है, इसमें आपको बताना है कि किसने इस सिंबल को दिया, डिजाइन किसने किया, तो Rajiv Kumar, D Uday Kumar, none of these, ये डी उदय कुमार आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब इससे रिलेटेड फैक्ट्स हम लोग जान लेते हैं। तो ये जो, अ, ये, अ, जो इन्होंने बता दिया था, इसका एक ओपन कंपटीशन हुआ था, और ये हुआ था कब, 2010 में। 2010 में एक ओपन कंपटीशन, इसमें आप भी पार्टिसिपेट कर सकते थे, कुछ उसके टर्म एंड कंडीशन थे, ठीक से मुझे याद नहीं है, लेकिन ये भारत सरकार द्वारा ब-, उसमें किया गया था। और सोचो कि, अ, अ, ये उस समय, अ, ये फाइनल फिर आंसर हुआ था। ये सिंबल जो है, ये सिंबल है, अगर कोड पूछा जाए तो क्या हो जाएगा, कोड, अ, आप में से कुछ लोग जानते होंगे, आप जल्दी से मेरे को कमेंट करके बताएं, ठीक है।
ये वाला आप देखे होगे अक्सर आपके बैंक अकाउंट पे लिखा रहता है आई एन आर, ठीक है। तो ये कोड, ये कोड उन्होंने दिया, मतलब गवर्नमेंट ने फाइनली फाइनलाइज किया और ये सिंबल जो है ये डी उदय कुमार के ड्राइंग से लिया गया और इसको हम लोगों ने आज तक यूज करते आ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं 28, the rate of inflation in India is calculated on the basis of, यानी भारत की मुद्रास्फीति की दर की गणना के आधार की जाती है। चार ऑप्शन है, पहला ही सही है, ठीक है, wholesale price index. Okay, next question पे आते हैं, the Reserve Bank of India is national, दो बार हो गया क्या ये क्वेश्चन, ओ सॉरी, ठीक है, इसका आंसर तो आप मुझे खुद ही दे सकते हो। तो फाइनली आज के सेशन में इतना ही। आपको इतना ध्यान देना है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस जरूर करना है और वीडियो को लाइक जरूर करना है, जिससे कि आपको हर एक वीडियो का जो लिंक है वो टाइम से मिल जाए और आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो सके। तो आप देख रहे थे टॉक विद नीर, यानी आप neer sir को सुन रहे थे। होपफुली ये सेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा होगा और हम लोग सेशन का ड्यूरेशन बढ़ा देंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ा देंगे। यूँ समझ लो कि मैं चार-चार घंटे की क्लास लेने वाला हूँ, बस बहुत जल्द आ, ए, आ, कल से ही मतलब समझ लो, यानी मैं आपको पूरा का पूरा ढेर सारे ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, करंट अफेयर्स के क्वेश्चन खास, और आपके उतना ही नहीं आपके मैथ्स और रीजनिंग के भी क्वेश्चन जो है वो मैं आपके लिए लेकर आऊँगा। सो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन प्रेस करें, मुस्कुराते रहें। होपफुली ये सेशन बहुत मज़ेदार रहा हो आप लोग के लिए। अबाउट हम लोग 32 मिनट कंप्लीट भी कर लिए हैं, ठीक है। शादी विवाह का सीजन चल रहा है तो आप लोग लहा के खाएँ, चाप के ज़्यादा ना खाएँ, ठीक है। अब मेरे यहाँ भी देखो शादी है, आवाज़ जा रही है बैकग्राउंड में। ओके, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, मुस्कुराते रहें। कोर्स ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में एक नंबर है, उस पर आप इंक्वायरी कर सकते हो। मैं नंबर लिख दे रहा हूँ, 951938, ठीक है, 3272, पंचानवे उन्नीस अड़तीस बत्तीस बहत्तर। ओके, ऑल द बेस्ट, बहुत सारी शुभकामनाएं।